हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं क्या है। One kind of cake required 200 gram of flour and 25 gram of fat and another kind of cake require 100 gram of flour and 50 gram of fat. दो टाइप के केक बनाने हैं। यहां तक स्टेप वाइज समझो स्टेटमेंट को। उसमें क्या कहा है कि जो फर्स्ट केक बना रहे हो उसके अंदर तो जो 200 ग्राम ऑफ फ्लोर है, जो मतलब आटा होता है, मैदा होता है, जिससे भी केक बनेगा, और 25 ग्राम ऑफ फैट उसमें ऐड करना है। दूसरे केक में हमें 100 ग्राम ऑफ फ्लोर यूज करना और 50 ग्राम ऑफ फैट लेना है। Find the maximum number of cakes which can be made. Maximum कहा है तो मैक्सिमाइज करना है हमें। Which can be made from 5 kilogram of flour and 1 kilogram of fat, assuming that there is no shortage of the other ingredient used in making the cake. अब आपको क्या कहा है यहाँ पे, 5 किलोग्राम तो फ्लोर यूज करना है, 1 किलोग्राम ऑफ फैट यूज करना है। तो आपको प्रॉपर बताना है एग्जैक्टली आपके कितने केक बन जाएंगे कौन कौन इसमें। समझ में आ गई बात, कंडीशन समझ में आ गई। अब देखो इसके अंदर क्या करेंगे हम, यहां पे लिखो लेट एक्स केक, अब एज्यूम करने पड़ेंगे ना, ऑफ फर्स्ट टाइप, फर्स्ट और सेकंड टाइप मान लेते हैं, first type and Y of second type made. ये मान लिया हमने कि एक्स जो है फर्स्ट टाइप के बन गए, वाई जो है हमारे सेकंड टाइप के बन गए। इसकी टेब, टेबल बना लो एक। पहले लिखेंगे काइंड ऑफ केक, कौन कौन सी टाइप के हैं, फर्स्ट टाइप के और सेकंड टाइप के। उसके बाद number of cake, first type के कितने बनाए हमने एक्स, सेकंड टाइप के बनाए वाई। फ्लोर देखो कितना है हमारे पास, फर्स्ट वाले में कितना यूज हो रहा है 200 ग्राम और सेकंड वाले में कितना हो रहा है हमारा 100 ग्राम। उसके बाद फैट देखो, फर्स्ट वाले में कितना हो रहा है हमारा 25 ग्राम और सेकंड वाले में कितना हो रहा है बच्चों 50 ग्राम। अब हमारे पास क्वांटिटी क्या है, टोटल देख लो, टोटल क्वांटिटी केक क्या बनेंगे, एक्स प्लस वाई से बनेंगे। टोटल नंबर ऑफ केक देखने हैं तो हमें एक्स प्लस वाई करना पड़ेगा। और केक बनाने में जो फ्लोर यूज हो रहा है वो कितना हो रहा है, वो टोटल हमारे पास क्वांटिटी कितनी है, यहां पे देखो 5 किलोग्राम, 5 किलोग्राम है तो इसको ग्राम में लिखेंगे तो 5000 ग्राम। और फैट हमारे पास कितना है 1 किलोग्राम, तो मतलब 1000 ग्राम। ये बात समझ में आ गई। सबसे पहले लिखो अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन। ऑब्जेक्टिव फंक्शन मतलब z is equal to x plus y। इसी को मैक्सिमाइज करना है हमें क्योंकि मैक्सिमम नंबर ऑफ केक्स को पूछे हैं उसने। उसके बाद ध्यान से देखो भाई, ध्यान से देखो, ये जो है हमारा फ्लोर, फ्लोर को कैसे लिखेंगे, 200x क्वांटिटी बनाएंगे, 200x और प्लस में 100y।
Is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे इक्वल टू लेंगे, ग्रेटर देन लेंगे, लेस देन देंगे, ये ध्यान से देखो। मैक्सिमम वैल्यू उसने क्या कह रखी है, इतना हमारे पास क्या है, फ्लोर है, तो इससे लेस ही तो यूज होगा, लेस देन इक्वल टू 5000 ग्राम। दूसरी कंडीशन क्या बनेगी फैट की, 25x में यूज हो गया और हमारा दूसरा क्या दे रखा है, 50y में यूज हो गया। इसको भी लेस देन इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा 1000। इसको थोड़ा सा सिंपल बना लो, यहां पे टू जीरो से टू जीरो कट गई, तो फर्स्ट इक्वेशन क्या आ गई हमारे पास, two x plus y less than equal to fifty आ गई या नहीं आ गई। अब कुछ बच्चे पूछते हैं सर क्यों कट किया, भाई देखो इतनी बड़ी कैलकुलेशन, इतनी बड़ी बड़ी वैल्यूज को हमने क्या कर लिया, स्मॉल वैल्यूज में कन्वर्ट कर लिया। यहां पे भी कट हो रहा है, 25 से इसको कट कर लो, ये 2 पे कट हो गया, ये 40 पे कट हो गया, तो यहां पे क्या आ गया, x plus two y less than equal to forty, subject to constraint बन गए, और x और y हमारा क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू 0, ये आ गए। अब इनको इक्वालिटी में ले लो, तो क्या बन गया, two x plus y equal to fifty, और दूसरा क्या बन गया, x plus two y equal to forty. इनका ग्राफ बनाना है तो टेबल बनानी पड़ेगी, तो x और y, यहां पे x को 0 लो, y की वैल्यू 50, y को 0 लो तो x की वैल्यू 25। इसमें आ जाओ x और y, x को अगर 0 लेते हैं तो y की वैल्यू 2 से डिवाइड होके 20, y को 0 लेते हैं तो x की वैल्यू 40। आ गई या नहीं आ गई, क्लियर हो गया। अब देखो यहां पे ये two x plus y equal to fifty के पॉइंट्स थे हमारे, टेन टेन के मल्टीपल ले लिए। क्या है फर्स्ट पॉइंट, जीरो कोमा फिफ्टी, मतलब y की वैल्यू 50, ये पॉइंट आ गया। ट्वेंटी फाइव कोमा जीरो, ट्वेंटी और थर्टी के बीच में पॉइंट आ जाएगा। इन दोनों पॉइंट्स को आपस में क्या कर लेते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं, ये हो गई। तो ये आ गई मेरे पास two x plus y equal to fifty की लाइन। दूसरी पे आ जाओ, जीरो कोमा ट्वेंटी, ये आ गया पॉइंट, फोर्टी कोमा जीरो, ये पॉइंट आ गया। इन दोनों को आपस में क्या कर लेंगे हम, ज्वाइन कर लेंगे। अब ध्यान से देखो इसमें क्या कंडीशन आई थी हमारी, दोनों में लेस देन की है, लेस देन है तो नीचे की तरफ ग्राफ बनेगा, इसका नीचे की तरफ चलेगा ऐसे, इस लाइन का भी नीचे की तरफ आएगा। तो कॉमन रीजन कौन सा आ गया, ये वाला रीजन आ गया जो दोनों के अंदर इंक्लूड हो जाएगा, ये आ गया हमारे पास कॉमन रीजन। अब हमारे पास ये और ये पॉइंट तो है, ये पॉइंट नहीं है। ये पॉइंट के लिए हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा। देख लेते हैं वही two x plus y equal to fifty और x plus two y equal to forty था। इसको 2 से मल्टीप्लाई करो, 2, ये 4 हो जाएगा, ये 80 हो जाएगा। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, माइनस माइनस ये कट गया, फोर वाई में से वाई गया, माइनस का three y is equal to minus का थर्टी, माइनस से माइनस कट गया, तो वाई इज इक्वल टू क्या आ गया, 10। वाई की वैल्यू 10 पुट करेंगे तो two x plus ten equal to fifty और two x equal to forty और x की वैल्यू अगर यहाँ पे देखो तो हम क्या आ जाएगी 20। तो ये पॉइंट आ गया मेरे पास 20 कोमा 10, सारे पॉइंट आ गए। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, ये ए पॉइंट मान लेते हैं, ये बी पॉइंट मान लेते हैं, ये सी पॉइंट मान लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम feasible in the region, region is bounded, feasible region, feasible region is bounded. और पॉइंट क्या आए हैं, ए के पॉइंट ट्वेंटी कोमा जीरो कोमा ट्वेंटी, बी के पॉइंट क्या है ट्वेंटी कोमा टेन, और सी के जो पॉइंट आए हैं हमारे पास ये, ये आए हैं मेरे पास ट्वेंटी फाइव कोमा जीरो। इन पे हमें देखना है z इज इक्वल टू क्या था, x प्लस वाई। क्या करना था मैक्सिमम, तो देख लेते हैं z इज इक्वल टू क्या है, एट ए जीरो प्लस ट्वेंटी कितनी वैल्यू आई 20, एट B z is equal to क्या आया यहाँ पे ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी, और हमारे पास क्या आया सी पे, at C z is equal to जी और ट्वेंटी फाइव प्लस जीरो ट्वेंटी फाइव। तो मैक्सिमम इज कहाँ पे हुआ, ये आ गया हमारा। तो यहाँ पे लिखेंगे maximum z is 30 at twenty comma ten. बस ये सॉल्यूशन हो गया हमारा। समझ में आ गया किस तरीके से करना है, कोई दिक्कत नहीं होगी। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students for watching Nexa classes video. Class 8th 9th 10th 11th के बच्चों को भी Nexa Classes के बारे में जरूर बताइए। आपके इस सपोर्ट के लिए मैं आपका धन्यवाद कहूंगा। Thank you students for watching Nexa classes.